Hello everyone, how to calculate average. इस चैप्टर में हम लोग सीखेंगे कि Average को कैसे कैलकुलेट करते हैं इन एक्सेल एक्सेल में। तो Average का फॉर्मूला तो सभी लोग जानते हैं कि Average इज इक्वल टू होता है total obtained marks divided by total number of subjects, है ना। तो देखिए एक्सेल में जैसे कि ये सेंट जोसेफ स्कूल का ये प्रोग्रेस रिपोर्ट चार्ट है, इसमें ये जो मार्क्स आए हैं ये टोटल मार्क्स हैं और सब्जेक्ट वाइज आए हैं। टोटल कितने सब्जेक्ट्स हैं तो देखिए English one, one, two, three, four, five, six, seven, eight and nine, total nine subjects हैं। ओके, और टोटल नाइन सब्जेक्ट्स में टोटल इन्हें नंबर आया कितना, एटी वन पॉइंट थ्री। तो Average इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, इक्वल टू का फॉर्मूला देंगे, है ना, और उसके बाद टोटल मार्क्स ऑब्टेन्ड, तो टोटल मार्क्स ऑब्टेन्ड ये हो गया एटी वन पॉइंट थ्री, क्लिक किए तो this is M four cells. देखिए बता रहा है यहाँ, जैसे ही क्लिक करेंगे कि लिख देगा एम फोर, है ना, फंक्शनल बार में भी दे रहा है एम फोर। और ये देखिए आपका sorry equal to M four, है ना, ये रहा एम कॉलम का फोर्थ रो, इसलिए इस सेल का नाम क्या हुआ एम फोर। डिवाइडेड बाई क्या हो जाएंगे टोटल नंबर ऑफ सब्जेक्ट्स, तो वन इंग्लिश टू सेकंड हिंदी तीन math four five six seven eight and nine subject, तो divided by nine that is equal to nine point zero three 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 three, ये इनका Average मार्क्स है। अब इसे व्हाइट प्लस से सेलेक्ट करते हैं और यहाँ से देखिए ब्लैक प्लस आया और क्लिक कर दीजिए दो बार, तो ये सभी का आपका आ गया। तो सभी का Average हमने एक बार में ही निकाल लिया, है ना, निकल गया। तो Average इस तरह से निकलता है। एक बार मैं फिर आपको बताता हूँ, सभी को डिलीट कर देता हूँ, shift control down arrow select किया, कैसे निकाला था, इक्वल टू, क्लियर है, टोटल मार्क्स पर क्लिक किया, divided by total number of subjects, तो हो गए नाइन डिवाइडेड बाई आ गए, और ये हमारे को आ गया। अब ये जो आप देख रहे हैं nine point zero three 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 three, nine point zero eight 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 nine, इसे हम चाह रहे हैं कि दो ही डिजिट में रहे, तो कैसे ये होगा, तो इसे हम लोग सेलेक्ट करते हैं शिफ्ट कंट्रोल डाउन एरो से, आपको टोटल Average को मैंने सेलेक्ट कर लिया, है ना। और उसके बाद हम क्या करेंगे, उसके बाद हम लोग चले जाएंगे जनरल, यहाँ से आते हैं, देखिए ये जनरल है, क्लिक किए हैं और मोर नंबर फॉर्मेट्स क्लिक किए, मोर नंबर फॉर्मेट हमारा खुल गया। और उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, यहाँ नंबर पे आए और ये डेसिमल प्लेसेस टू देख रहे हैं, डेसिमल प्लेसेस यहाँ है टू, क्लियर है। अगर ज़्यादा रहे थ्री रहे तो इसे टू कर देंगे और उसके बाद ओके क्लिक करेंगे, देखिए हो गया, सब टू डिजिट में आ गए, है ना। Nine point zero three, nine point zero nine, nine point four eight. Control Z से अंडो, ओके। किस तरह से किए, यहाँ मैं जनरल में गया था, उसके बाद मोर नंबर फॉर्मेट में, है ना। और नहीं तो यहाँ देखिए, ये जो देख रहे हैं ये नंबर फॉर्मेट है आपका, होम में ही नंबर में यहाँ पर देखिए ये एरो को देखिए, इस पर क्लिक कीजिए तो आपको फॉर्मेट सेल्स का विंडो आ जाएगा। और इस फॉर्मेट सेल्स के विंडो में नंबर पर क्लिक करेंगे, डेसिमल प्लेसेस टू सेलेक्ट करेंगे, क्लियर। अगर थ्री कर दीजिएगा तो थ्री रहेंगे डेसिमल प्लेसेस का, nine point zero three three, देखिए एग्जाम्पल दे रहा है, देख रहे हैं, तो इसे हम टू रखते हैं, ओके, यह हमारा हो गया। तो इस तरह से सिंपली आप Average कैलकुलेट कर सकते हैं। Thank you.